Class 11th का Chapter 6 Linear Inequalities देख रहे हैं जो हमने पहले Classes में पड़ा एक Variable और दो Variable की Equations हमने देखी और उसमें क्या है कुछ Equalities थी यानि कि क्या हम कोई भी चीज़ को कोई भी जो General Statement है या General Life की Problem है उसको हम क्या Equation की तरह बना सकते हैं माल लिजे क्या Height जितने भी Students हैं आपकी Class में वो 160 cm से कम है माल लिजे आपकी जो Class है उसमें 60 Table आ सकते हैं, Chairs आ सकती हैं तो इसमें हम कुछ जानने की कोशिश कर रहे हैं कि हाँ कुछ कम, Less Than, Greater Than, Less Than Equal To, Greater Than Equal To तो इस तरीकी की कुछ चीज जानने की कुशिश कर रहे हैं और इसे हम कहते हैं Inequalities आप अपने भाई से छोटे हैं या बड़े हैं अगर Height की बात करें, उमर की बात करें तो इसमें आप छोटे या बड़े हो सकता हैं तो दुनों बराबर भी हो सकते हैं हम क्या करेंगे कि Linear Equalities एक और दू विरिबल्स पे देखेंगे Inequalities, अगर कोई Equality है तो आप जानते हैं कि कैसे हमको चीजे पता करनी है लेकिन Inequalities बहुत सारे जगा आपका उप्योगी साबित होती है अब आप जैसे एक्जामपल इसके देखेंगे तो आप समझागे कितना इसके Mathematics में उप्योग है अब कुछ में आपको Inequalities बताता हूँ पहले आपको एक सिनेरियो प्रेजन करता हूँ फिर बताएंगे उसको कैसे लिखते है रवी साहब है ये मार्केट में जाते है और उनके पास 200 रुपए है रवी भाई साहब के पास 200 रुपए है चावा लेने जाते है और एक केजी के पैकेट में चावा मिल ज़ुआ है एक पैकेट राइस का कॉस्ट है 30 और अगर एक्स डिनोड करता है एक्स बताता है कि कितने पैकेट्स राइस वह खरीदते हैं तो एक्स हो गया टॉटल नम्बरां पैकेट एक कौण से 30 रुबई कितना हो जाएजा 30x इतना उन्होंने स्पेंड किया ओके अब इनको पैकेट में लेना है तो कुल मिला के आप देखें 30 एक्स मैं 30 को 30 को इस खरीके से ले जा हूँ अगर मैं 30 को 200 को 30 से डिवाइड करूँ तो मेरा कुछ रिमेंडर बचेगा इसका मतलब मैं आप पूरा तू दो सब्रों हो भी पाएगा 30-30-30 के मैं कितने भी पैकेट खरीद लिए तो हमेशा 30 एक्स इतना मैं खरूद दूसो से कम ही रहे 200 से जादा खरीद नहीं सकते हैं दुकानदार बेगा नहीं कि आपके पास पैसे लिए हैं कम लिजे तो अगर हम यह देखेंगे ही मतरवी साहब इससे जादा नहीं खरीद पाएगे 30 एक्स वन्दब इतने पैकेट खरीद पाएगे तो यह जो equation आप less than देख रहे हैं 200 रुपे से कम ही खरीद पाएगे और इतने खरीद पाएगे कुछ remainder बचरा इसलिए तो उसे हम sign of inequality और sign of inequality कह रहे हैं क्योंकि इसमें equal sign नहीं आ रहे हैं अगर आप 30 x is able to 200 बना पाते हैं किसी तरीके से तो ठीक है लिए बंद ही पाएगे एक और example देता हूं आपको रेश्मा के पास 120 रुपे है और वो register पहले ना चाहते है एक register को cost है 40 रुपे और एक pen को cost है 20 यादे कि 40 अगर x denote कर रहा है कितने register लिये तो x into 40 पुले register का cost हो जाएगा ऐसी y denote कर रहा है आपका pen तो 20 into y उनके क्या हो जाएगे ये register होगे ये pen होगे तो 40 x और उसको जोड़ दी ये 20 y से तो ये total cost हो गया आपके जितना उन्होंने खरीद है जितना उसका cost हो गया अब total amount उनके पास कितना है 120 रुपे है अगर हम इस दोरों को जोड़ भी दे तो आप देखेगा 120 से ये कवजी निकलेगा लेकिन एक इसमें case हम बनता है कि divide भी हो जाएगा तो ये वाला cost एक सब इसे divide होगा तो ये equality का sign में नखाएंगे तो less than तो है equal भी होगा इस case में आप दो चीज़े देख पार है एक तो less than है equality जो statement ये वाली statement है ये equation नहीं है equation तभी बनेगी जब ये equality का sign आएगगी ये आपका inequality है ये आपकी equation है और ये expression लेंगी चलते हैं दो real number या दो algebraic expression इसी तरीके से less than greater than less than equal to greater than equal to इस form की inequality से अगर जुड़े है तो इनको हम कहेंगे inequality जैसे तीन साथ पांच से छोटा है साथ पांच से बढ़ा है इन numerical inequality होगी हमने कहा x less than 5 है तो यहाँ x आ गया तो यह हम लिटरल variable एक तरीके सा गया तो यह आपका literal inequalities है जैसे आप में खहाँ y 4 से छोटा है और बराबर भी हो सकता है यह literal inequalities होगी है ऐसी हमाने पास double inequalities भी है जैसे 5 तीन से बढ़ा है साथ से छोटा एक सब बताएगो इसी तरीके से x 3 से बढ़ा है लेकिन बराबर भी हो सकता है लेकिन 5 से बिलको छोटा है ऐसी यह वाली है y 2 से तो बढ़ा है लेकिन 4 से छोटा भी हो सकता है बराबर भी हो सकता है इसे हम कहते है double inequalities तो और भी inequalities यहाँ पर देखरी जाएगी स्टाइक इन इक्वालिटीस एक्स टस बी आपका less than हो सकता है 0 से greater than हो सकता है 0 से किसी concept value से बढ़ा छोटा हो सकता है यहाँ यहाँ पर आपकी quadratic patient आगए यह less than equal to 0 हो सकता है greater than 0 हो सकता हो तो जिसमें आपका equal to sign नहीं है जैसे यह पांचवा नंबर है ऐसी यह छटवा नंबर आपका यहाँ पर देखिए इसमें less than के बढ़ less than और greater than इसमें equality नहीं है less than और greater than इस तरी के जो साइन होते हैं उसे हम strict inequality क कहते हैं जबकि हम less than equal to या greater than equal to इस तरी की इससा होता है तो इसे हम slack inequality कहते हैं ऐसी जी वाली जो equation है 5 से लेकर 5 से लेकर 8 तक यहाँ पर इसको हम कहेंगे linear क्योंकि आपके एक्स है और यहाँ पर 9 से लेकर अगर आप 12 तक देखे तो यहाँ एक्स और Y है तो इसे हम कहेंगे यह तो linear होगी उपर वाली और जो नीचे वाली आप देखेंगे क्योंकि इसमें दो variable है ओके यह linear आपको यहाँ से ना तक हुआ linear in equality is one variable के साथ यह वाले हुए linear in equality is आपके दो variable के साथ इसी तरीके से जो 13 और 14 है यह तो linear है यह नहीं क्योंकि आप जानते है यह a square आ गया त तो इसे हम बोलेंगे यह linear नहीं है यह basically quadratic inequalities है एक variable x की तो हम कोशिश करेंगे कि इस chapter में linear equalities हम देखें एक और दो variable के मद्दे नदर तो algebraic solution अगर इस linear equalities का जिसमें हमने कहा कि हम एक variable और दो variable के बारे में बात करेंगे उसको graphically भी solve करेंगे तो माली जे एक हम भी जो पहले डिसकास किया था कि 30 रभी भाई के पास 30 रुपे है और वो x rice के packet खरीडते है तो 200 से कम रहेगा 30x is less than 200 यह एक inequality एक से आपर क्या कर रहा था दिरोट rice packet तो x negative हो सकता है यह rice packet क्या number of rice packet negative हो सकते है यह यह नहीं हो सकते है तो यह negative integer यह fraction नहीं हो सकते हैं left hand side जो inequality है 3x 30x right hand side में आपको मिल रहा है 200 इसका मतलब यह है अगर आप x 0 रखे अगर देखे 30 into 0 तो यहाँ पर क्या होगा 0 200 से छोटा है ऐसी अगर आप 30 यहां तक पहुंचेंगे तो तो true है लेकिन जब आप 7 पहुंची गए उन्होंने बाइचास अगर 7 packet ल 210 रुपे 200 से उपर निकर गए यह situation जो है वो false हो गई तो हम इस situation में क्या दिखा कि 0 से लेकर 6 तक तो सब true हो गया लेकिन जैसे हम उसके उपर गए हमारा false हो गया तो जो solution है इस inequality का वो होगा 0 से लेकर 6 तक यहां तक true है इधर तक true है यहां से लेकर यहां तक यह false हो तो कोई भी solution किसी inequality का एक variable में वो सारी values है variable के जो इस statement को true बनाती है जहां यह false निकल जाएगा वो उससे बाहर निकल जाएगा तो हमने देखा कि अभी फिलहाल यह पिछला हमने देखा रभी भाई का इसमें trial और error मतल लगा यह जादा efficient नहीं है कभी काम करेगा कभी काम न fine consuming भी है feasible भी नहीं है तो इसके लिए और भी techniques है इस inequality को solve करने हैं और इससे पहले कि हम और इस numerical inequalities की दरब जाएं थोड़ा सा आप याद करिए कि जो equal numbers आप दोनों से एक equation अगर है तो दोनों साइड अगर आप plus x or plus x कर दें तो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि यह वैसे भी cancer आ है यह कुछ भी है आप आप किसी भी constant value से multiply भी कर सकते हैं divide भी कर सकते हैं divide तब करेंगे लेकिन द्यान रखे का 0 से नहीं कर सकते है तो अगर हम solve करना चाहें इस inequality इसको तो हम कुछ rule अभी आप जो देखे हैं वो हम कहेंगे कि अगर हम inequality का sign अगर बदलते हैं जैसे हमने inequality यूं हो जाएगा मतलब अगर sign inequality का reverse करते हैं तो less than greater than हो जाएगा और greater than equal to less than equal to जब भी हम multiply divide करें दो side को inequality को किसी negative number से तो इससे यह देखते हैं कि अगर हम 3 greater than 2 कहींगे तो minus अगर हम 2 side लगा दे तो यह sign उल्टा हो जाएगा जैसे हम sign लगाएंगे, sign उल्ट करेंगे यह sign है इन equality का वो भी change है जैसे minus 8 को हमने का less than minus 7 आप अगर plus 8 plus 7 करना चाहते हैं तो यह दोनों यहाँ पर बता जाएगे दोनों side अगर आप एक ही value से जैसे multiply कर रहे हैं minus 2 into minus 2 तब क्या होगा तब signature यह same रहे है तब कोई दिक्कत नहीं होगी तो हम इस rule को थोड़े rule को और बढाते हैं जो equal number है वो add किये जा सकते हैं या subtract किये जा सकते हैं inequality में बगैर sign की inequality को change की हो इसी तरीके से जो inequality में दोनों sign multiply किये जा सकते हैं और same positive number से लेकिन जैसी आप इसको negative number से multiply डिवाइट करेंगे sign को जो inequality का sign उसको reverse करना में लेगा यह important है तो यह हमने introduction देखा आपके inequality का और भी जीज़े बागी ही बहुत शुक्रिया पाफ लेगाने अब सभी की